हेलो दोस्तों, आपका हमारे चैनल Cook Veg Food में स्वागत है। आज हम बनाएंगे makar Sankranti स्पैशल तिल गुड़ के लड्डू। और ये देखिए हमारे लड्डू कितने बढ़िया बनकर तैयार हुए हैं, एकदम Soft लड्डू हमारे बने हैं। और सर्दियों में इसे एक बार ज़रूर बना के खाएं, क्योंकि तिल और गुड़ गर्म होता है तो ये हमारे शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो चलिए चलते हैं तिल गुड़ के लड्डू बनाने के लिए। यहाँ पर हमने ले लिया है 300 ग्राम तिल। ये सफ़ेद वाला तिल हमने लिया है, इसको हमने अच्छे से साफ़ कर लिया है। और साथ में हमने ले लिया है 200 ग्राम गुड़, इसको हमने बारीक तोड़ लिया है। यदि आप चाहें तो इसको क्रश कर सकते हैं। अब ले लेंगे कढ़ाई, कढ़ाई में डालेंगे तिल को और स्लो फ्लेम पर 5 से 6 मिनट के लिए इसको बढ़िया से हम रोस्ट कर लेंगे। इस तरह से कंटिन्यू चलाएंगे इसको। तिल को हमें हल्का कलर चेंज होने तक ही रोस्ट करना है, ज़्यादा नहीं करना है वरना ये कड़वा लगेगा खाने में। इस तरह से स्लो फ्लेम पर इसे हम कंटिन्यू चला लेंगे 5 से 6 मिनट के लिए। और हम सब जानते ही हैं जो तिल की तासीर होती है वो गर्म होती है और तिल में काफ़ी मात्रा में कैल्शियम, आयरन, मैग्नीशियम, जिंक पाया जाता है, जो कि हमारे हार्ट के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है और हमारी बॉडी को भी ये गर्म रखता है, हड्डियों को भी मजबूती देता है। इसलिए तिल को हमें किसी न किसी रूप में अपने भोजन में ज़रूर शामिल करना चाहिए, चाहे हम उसकी चिक्की बना के खाएँ या फिर चटनी बना के भी खा सकते हैं। और ये देखिए बढ़िया से हमारा तिल भुन गया है। हमको इसी लेवल तक ही तिल को भूनना है, इससे ज़्यादा नहीं भूनना है। अब इसको हम प्लेट में निकाल लेंगे और तिल को रखेंगे अब साइड में। और उसी कढ़ाई में डालेंगे गुड़ को। गुड़ को हमने यहाँ पर 200 ग्राम लिया है, आप चाहें तो तिल की मात्रा के बराबर ले सकते हैं गुड़ को। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी, ये 2 से 3 चम्मच ही पानी हम डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे। हम लड्डू थोड़े मीठे कम बना रहे हैं, इसलिए हमने गुड़ की मात्रा को थोड़ा कम कर दिया है। अब इसको हमें स्लो फ्लेम पर मेल्ट कर लेना है अच्छे से। गुड़ को जब इस तरह से तोड़ के डालेंगे तो ये जल्दी से मेल्ट हो जाता है, ज़्यादा समय नहीं लगता है। और जो गुड़ की गांठें होंगी स्पैचुला से इस तरह से दबा देंगे तो ये जल्दी से पिघल जाएंगी। और ये देखिए बढ़िया से गुड़ हमारा मेल्ट हो गया है। अब इसे हमें 1 मिनट अच्छे से पका लेना है, इसकी हमें चाशनी बना लेना है। ये देखिए इस तरह से हम इसको पका लेंगे। जब तिल के लड्डू हम इस तरह से बनाते हैं तो ये बहुत ही बढ़िया बनते हैं और Soft भी बनते हैं। अब कंटिन्यू इस तरह से हम चला लेंगे इसको। गुड़ भी हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। गुड़ में कैल्शियम, आयरन पाया जाता है। और गुड़ का एक फ़ायदा ये भी है, जब पेट में गैस बने या बदहजमी हो, अपच की शिकायत हो, तो इसको खाने से ये शिकायतें भी दूर हो जाती हैं। अब हम गुड़ को चेक करेंगे। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए एक तार इसमें बनने लगा है, यानी कि बढ़िया सा पाक हमारा बनके तैयार हो गया है। और अब यहाँ पर कर देंगे फ्लेम को ऑफ। अब इसमें हम मिलाएंगे तिल को। अगर फ्लेम को ऑन रखेंगे तो गुड़ जलने लग जाएगा, इसलिए ऑफ करके ही हम तिल को इस तरह से मिलाएंगे। बढ़िया से इसको हम स्पैचुला से मिक्स कर लेंगे।
इस तरह से तिल गुड़ के लड्डू बनाएंगे ना तो बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार होते हैं। एक बार ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिएगा। ये देखिए बढ़िया से मिक्स हो गया है गुड़ हमारा। धीमे धीमे इसी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए कितना बढ़िया सा तिल गुड़ तैयार हो गया है। अब इसी तरह से स्पैचुला से हम इसको थोड़ा ठंडा कर लेंगे। गरम गरम में लड्डू बनाएंगे तो काफ़ी जलेगा, इसीलिए इसको थोड़ा ठंडा करके ही हम लड्डू बनाएंगे। और ये देखिए बढ़िया से इसको हमने मिक्स कर लिया है और साथ साथ ये बढ़िया से ठंडा भी हो गया है। अब इसको पाँच मिनट हम रेस्ट लेने देंगे और पाँच मिनट के बाद इस तरह से हथेलियों को साफ़ करके इसमें थोड़ा सा हम देसी घी लगाएंगे या ऑयल लगा लेंगे और एक चम्मच की हेल्प से इसको इस तरह से ले लेंगे तिल गुड़ को और हथेलियों पर रख करके इसको गोल शेप दे देंगे, लड्डू बना लेंगे बढ़िया से। और बहुत ही आसानी से बन जाएगा। जब ये हल्का सा ठंडा हो जाएगा, गरम-गरम में बनाने में काफ़ी दिक्कत आएगी, इसलिए थोड़ा सा ठंडा होने के बाद इस तरह से आप बना लेंगे और ये फैलेगा भी नहीं, बहुत बढ़िया से शेप ले लेगा। ये देखिए बढ़िया सा गोल लड्डू बनकर तैयार है। इसी तरह से एक लड्डू और देखेंगे और ये देखेंगे आप कितनी आसानी से हम बना लेंगे। इसको बनाने में भी दिक्कत नहीं होगी। जब ये ज़्यादा ठंडा हो जाएगा तो आप इसको थोड़ा सा गर्म कर सकते हैं, पर ठंडा होने से पहले ये काफ़ी जल्दी बन जाएंगे। ये देखिए ये बढ़िया से बनकर तैयार होते जाएंगे और इसी तरह से हम सारे लड्डू बना लेंगे बिना किसी दिक्कत के और बिना परेशानी के। ये देखिए हमने सारे लड्डू बनाकर तैयार कर लिए हैं और इन लड्डुओं को हमने आठ से दस मिनट के अंदर ही बनाकर तैयार कर लिया है। ये देखिए इसको बनाने में भी ज़्यादा समय नहीं लगा है और बढ़िया से हमारे लड्डू बनकर तैयार हो गए हैं। और ये देखिए कितने बढ़िया से घूम रहे हैं। और चलते हैं अब प्लेटिंग करेंगे। ये देखिए कितने बढ़िया लड्डू हमारे बनकर तैयार हैं। अब आप भी इस मकर संक्रांति इसी तरह से तिल गुड़ के लड्डू बनाइए और एंजॉय कीजिएगा और सबको खिलाइएगा। आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.